नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर वन के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये आर्टिकल लिखा गया है गोपाल कृष्ण गांधी के द्वारा। देखो, इस आर्टिकल का मेन जो एसेंस है ना, वो ये है, कोई कहता है Tiruvalluvar हिंदू थे, कोई कहता है Tiruvalluvar जैन थे, कोई कहता है Tiruvalluvar ब्राह्मण थे, कोई कहता है Tiruvalluvar दलित थे। तो आर्टिकल का मेन एसेंस यही है, Tiruvalluvar एक महान संत थे, उनको किसी एक आइडेंटिटी से नहीं जोड़ा जा सकता, उनके ऊपर कोई लेबल नहीं लगाया जा सकता कि Tiruvalluvar इस कम्युनिटी के थे और इस कास्ट के थे। मतलब विवाद तो इवन ये भी है कि Tiruvalluvar का जन्म कब हुआ था और कौन से पीरियड में वो जीवित थे। तो बहुत सारी कंट्रोवर्सीज पैदा होती हैं, खास करके तमिलनाडु में Tiruvalluvar को लेके। हमारे यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो वो ये पूछा जा सकता है कि Tiruvalluvar का कंट्रीब्यूशन क्या रहा, उनके आइडियाज क्या थे। प्रीलिम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो उनकी बुक के बारे में पूछा जा सकता है। तो जिस प्रकार से यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा जा सकता है उस हिसाब से हम डिस्कस करते हैं इस आर्टिकल को। देखो, एक प्राचीन काल के संत थे Tiruvalluvar, जो अभी कुछ समय पहले तमिलनाडु में इसलिए न्यूज़ में आए क्योंकि पॉलिटिकल इशू बन गया था कि Tiruvalluvar हिंदू थे या फिर जैन थे। Tiruvalluvar, जिनको वल्लुवर के नाम से भी जाना जाता है, एक तमिल पोइट और संत थे। कब ये जीवित थे इस बारे में एक डिबेट है। कुछ एक्सपर्ट्स ये दावा करते हैं थर्ड सेंचुरी एडी से लेके फोर्थ सेंचुरी एडी के बीच में इन्होंने अपना जीवन व्यतीत किया, और कुछ एक्सपर्ट्स ये भी बोलते हैं आठवीं से लेके नौवीं सेंचुरी एडी के बीच ये जीवित थे। कुछ लोग इनको जैनिज्म से जोड़ते हैं, कुछ इनको हिंदुइज्म से जोड़ते हैं, और जो द्रविडियन ग्रुप्स हैं वो भी इनको महान संत मानते हैं, क्योंकि द्रविडियन ग्रुप्स आपको पता है कास्ट सिस्टम के ज़्यादा बहुत ज़्यादा विरुद्ध होते हैं, और जबकि Tiruvalluvar जो हैं इन्होंने भी कास्ट सिस्टम के खिलाफ आवाज़ उठाई थी। कंट्रीब्यूशन के बारे में बात करें, इनका जो मेन कंट्रीब्यूशन है वो है तिरुकुरल, या फिर आप कह लीजिए कुरल। संगम लिटरेचर में इनके द्वारा तिरुकुरल या फिर कुरल लिखा गया है। कुरल में क्या है, 1330 के आसपास कपलेट्स हैं, यानी दोहे हैं, जिनको 133 सेक्शन में डिवाइड किया गया है और हर एक सेक्शन में 10 कपलेट्स हैं। और ये जो 1330 कपलेट्स या फिर 133 सेक्शंस हैं वो देखो तीन बुक्स में डिवाइडेड हैं। सबसे पहली बुक का नाम है आराम, मतलब वर्च्यूज पर फोकस है पहली बुक में, और दूसरी बुक का नाम है पोरुल, गवर्नमेंट और सोसाइटी पर फोकस है दूसरी बुक में, और तीसरी बुक का नाम है कमम, कमम बुक में लव पर फोकस है।
तो इनकी जो ये बुक है, ये जो काम है तिरुकुरल, देखो वर्ल्ड के जो मेजर रिलीजन्स हैं जैसे हिंदुइज्म, जैनिज्म, क्रिश्चियनिज्म, इस्लाम, इन धर्मों के जो महान बुक्स हैं उन महान बुक्स से काफ़ी बार कंपैरिजन किया जाता है तिरुकुरल का। तो इतनी ज़्यादा सिग्निफिकेंस है इस बुक की जो कि लिखी, लिखा गया है किसके द्वारा, Tiruvalluvar के द्वारा। बुक की कुछ इंपॉर्टेंट बातों को हम डिस्कस करें। कुरल बुक में देखो काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जाता है वाइल्ड लाइफ पर भी। वाइल्ड लाइफ से संबंधित काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं। इवन कुछ एक्सपर्ट्स तो कुरल बुक को नेचुरल साइंस की कैटेगरी में भी डालते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, वही बात देखो, किसी एक आइडेंटिटी पर फोकस नहीं किया है कुरल बुक में Tiruvalluvar ने। उन्होंने ह्यूमन बींग्स पे फोकस किया है, ह्यूमैनिटी पे फोकस किया है। उनके जो विचार हैं वो आज के समय में भी रेलेवेंट हैं। लास्ट पॉइंट, उन्होंने देखो ट्रांसफॉर्मेटिव आइडियाज पर फोकस किया है, सुपरस्टिशंस को क्रिटिसाइज किया है या फिर ह्यूमन बींग्स के द्वारा कुछ ऐसे कस्टम्स या फिर ट्रेडिशंस को अपनाया जाता है जिससे कोई फायदा नहीं होता बल्कि ह्यूमन बींग्स को नुकसान होता है, भगवान की प्राप्ति के लिए ऐसे ट्रेडिशन को अपनाया जाता है, तो उनको क्रिटिसाइज भी किया गया है Tiruvalluvar के द्वारा। तो ये कुछ आइडियाज हैं और इनकी बुक्स के नाम हैं जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हो अगर यूपीएससी के द्वारा Tiruvalluvar के द्वारा बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.